नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं Ashok wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम the direct hit. आज मैं महाराष्ट्र में हूं और वहीं से ये कार्यक्रम कर रहा हूं, इसलिए आपको थोड़ा पीछे होटल का रूम दिख रहा होगा, किसी स्टूडियो का सेट नहीं। आज डायरेक्ट हिट में हम बात करेंगे कि सेल्फ गोल कैसे होते हैं, खुद को ही कैसे हिट करते हैं और ये कौन हिट हुआ, कैसा हिट हुआ। इसके पहले मैं आपको लेके चलता हूं gujarat. Gujarat जहां पिछले 35 साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, पिछले 10 साल से डबल इंजन की सरकार है, इसके मायने वह राम राज्य पूर्ण रूप से स्थापित हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जितने 5 राज्यों के चुनाव में जितना घूमकर जो जो कमियां गिना रहे हैं कांग्रेस शासित राज्यों की, वो कतई gujarat में नहीं होगी, ये हमको मान के चलना होगा, क्योंकि पिछले 35 साल से निरंतर वहां भाजपा की सरकार है और निरंकुश रूप से काम कर रही है। लगातार लोग वहां चुनाव जितवा के भेज रहे हैं, इसका मतलब लोग भी बहुत खुश है, अमन चमन है, वहां कोई भेदभाव नहीं, वहां दलित, सवर्ण, महिलाएं सब सुरक्षित है, सब चंगा है। हम यही मानेंगे, क्योंकि उसी gujarat की भूमि के सुपुत्र हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, और वो जब राजस्थान हो या छत्तीसगढ़ हो या तेलंगाना हो, इन राज्यों में जाते हैं और जब इन राज्यों की सरकार के कुकर्मों का पाड़ा पड़ते हैं तो बार-बार कहते हैं कि यहां महिलाएं सुरक्षित नहीं। वो बार-बार मुरा-, महिलाओं के सुरक्षा का हवाला देते हैं। हाल ही में जब राजस्थान में उन्होंने बातचीत की, भाषण दिया, तो उस भाषण में 45 मिनट के भाषण में 30 मिनट में वो 30 मिनट जो उन्होंने बेटियां, बहनें, माताएं, मैं आपका भाई हूं, मैं आपका बेटा हूं, इसी पे करीब करीब बोला और बार-बार कहते वो कि जहां महिला सुरक्षित नहीं, ऐसे कांग्रेस को क्या करना है, इनको घर भेजिए, भारतीय जनता पार्टी का शासन लाइए, भारतीय जनता पार्टी का शासन आएगा तो महिलाएं सुरक्षित होगी। मैं बाकी भाजपा शासित राज्यों की बात करूं तो मुझे लगेगा कि चलो ठीक है, वहां मुख्यमंत्री होते हैं, उत्तर प्रदेश की बात करूं, मैं आंध्र, मैं अब आपको आसाम की बात करूं, मैं आपको बाकी राज्यों की बात करूं, महाराष्ट्र की बात करूं, तो कहीं ना कहीं लगता है कि चलो छोड़िए कि वहां पे डायरेक्ट मोदी जी का क्या। लेकिन gujarat में तो मोदी जी की अपनी सरकार है। gujarat में तो डायरेक्ट डबल इंजन की सरकार है। gujarat में तो वो रोड मैप पे सरकार चल रही है जो मोदी जी ने तीन बार मुख्यमंत्री रहते हुए निभाया है। gujarat में तो पूरा भाजपा इतना यूनाइटेड है कि वहाँ एक दिन में पूरा मंत्रिमंडल बदला जाता है और चूं तक कोई नहीं, आवाज़ तक कहीं नहीं निकलती। वो राजस्थान, मध्य प्रदेश, हिमाचल, कर्नाटक जैसा नहीं है जहाँ तुरंत विद्रोह हो जाए और लोग बोलना शुरू हो जाए, ताल ठोक के सामने खड़े हो जाए। वहाँ तो एक छत्र राज, एक छत्र भगवान यदि कोई है तो नरेंद्र मोदी है। ऐसे राज्य में क्या हुआ? वहाँ एक अमरेली जिला है। अमरेली जिला के धारी तहसील प्लेस है धारी। धारी में एक BJP की नेत्री रहती है, मधुबेन जोशी। वो अमरेली जिला BJP की सचिव रही है और वर्तमान में धारी तालुका पंचायत की सदस्य है। बुधवार के दिन रात को उन्हीं के पड़ोसी ने उनसे झगड़ा कर, झगड़ा इतना उग्र हो गया कि घर से तलवारें निकली, तलवारें चली और उसमें मधुबेन जख्मी हो गई। नस कटने के कारण उनकी मृत्यु हुई। उनका बेटा रवि जोशी गंभीर रूप से घायल है, वो अस्पताल में है। रसिक मेहता, जयोम मेहता और हरिओम मेहता, ये 22 से 18 साल की उम्र के ये तीन युवाओं को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। ये सामान्य घटना है। ऐसे झगड़े इस उपमहाद्वीप में रोज हज़ारों जगह होते हुए दिखाई देते हैं। बात फटाके पे हुई थी, फटाकों से बात आगे बढ़ी, बढ़ते बढ़ते झगड़ा इतना उग्र हो गया कि मेहता परिवार तलवारें लेके आया। मधुबेन को अपने रामराज्य वाली सरकार पे विश्वास था, लेकिन मेहता जी, शायद मेहता परिवार ने कोई किसी को तमा न दिखते हुए सीधा तलवार से हमला किया और एक अच्छी नेत्री जो BJP का भविष्य भी हो सकती थी, आने वाले समय में कैबिनेट मंत्री भी बन सकती थी, क्योंकि भाजपा में हमेशा सामान्य घर से लोग आगे आ जाते हैं, ऐसे कहते हैं, कम से कम ऐसा कहा जाता है। एक दो उदाहरण यदि हम छोड़े, कोई एक्ट्रेस है उसको मंत्री बना दिया, स्मृति ईरानी जैसा, या अभी कंगना रानावत तैयार है चुनाव लड़ने के लिए, कल वो कहीं यदि BJP सत्ता में आए तो वो विदेश मंत्री बने या कोई बड़े मंत्र मंत्रालय उनको मिले, फाइनेंस मिले तो कोई आश्चर्य नहीं होगा। लेकिन मधुबेन जोशी का विश्वास टूट गया, वो मृत्यु को प्राप्त हो गई। लेकिन इस घटना को मैं राजनीतिक रंग देना नहीं चाहता। इस घटना के लिए मोदी जी कतई जिम्मेदार नहीं मानता। मैं इस घटना के लिए पटेल को भी जिम्मेदार नहीं मानता जो वहां के मुख्यमंत्री है। मैं वहां की पुलिस व्यवस्था को भी लचर नहीं मानता।
ये सामान्यतः ऐसे झगड़े होते हैं। दिल्ली में गार, कार पार्किंग को लेके गोलियाँ चली है और सप्ताह में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कार पार्किंग के झगड़े में जख्मी होता है, ये आम बात है। तो क्या इसके लिए दिल्ली पुलिस को ही जिम्मेदार माना जाए? क्या दिल्ली पुलिस प्रत्येक कार पार्किंग के लिए वहाँ खड़े होकर कार पार्किंग कराएगी? मैं इस अमरेली वाली घटना आपको इसलिए बताया मैंने कि यदि ये घटना राजस्थान में होती या छत्तीसगढ़ में होती तो हमारे प्रधानमंत्री कहते कि अपने पार्टी की नेता की जान की हिफाजत तक नहीं कर पाते, वो आपकी जान की हिफाजत क्या करेंगे? कोई डर ही नहीं बचा है, यहाँ सिर्फ गुंडों का बोलबाला है। कोई भी तलवार लेके आता है और किसी को भी वार करता है। कानून व्यवस्था टूट गई है, सब कुछ समाप्त हो गया है, गुंडों का शासन चल रहा है, जंगल राज चल रहा है, क्योंकि कांग्रेस का शासन है या भाजपा का शासन चाहिए। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी या भाजपा के स्टार प्रचारकों को कहता हूँ, जब आप एक कोई सिंगल इंसिडेंट उठ, उठा के उसको सुरक्षा का इशू बनाते हैं, तो आज ये इशू क्यों नहीं gujarat में भी सुरक्षा का इशू बना है? जहाँ डबल इंजन की सरकार हो, जहाँ छप्पन इंच सीने वाला प्रधानमंत्री हो, जिसके लाल आँखों से चाइना डरता हो, पूरे विश्व में जिसकी तूती बोलती हो, विश्व के बड़े-बड़े युद्ध, चाहे यूक्रेन का युद्ध हो या हमास का युद्ध हो, उसमें वो शांति लाने की बात करते हैं, विश्व में बड़ा रोल खेलने जा रहे हैं। क्या अपने गृह जिले राज्य में अपने ही BJP की नेता के ऊपर हमला होता है, वहाँ वो सुलह नहीं कर सकते? जो नेता अपने गृह राज्य में अपने ही नेता, महिला नेता की जान की गारंटी नहीं दे सकता, वो बाकी लोगों को क्या गारंटी देगा? यदि मैं ऐसा कहूँगा तो ये राजनीतिक भाषण होगा मेरा, मानो जैसा कोई विपक्ष का नेता बोल रहा हो। लेकिन ये मैं आरोप नहीं लगाऊँगा, क्योंकि इस झगड़े के लिए <coughs> किसी को भी नहीं, एसपी को भी नहीं रात को नींद में पता होता है कि कोई अब जिस जिले का वो एसपी है, कहीं कोई कॉर्नर में कोई किसी की साइकिल की हवा निकालने के जुर्म में ही एक दूसरे के ऊपर गोली चला दे।
ये कतई नहीं होता है। इसलिए जब चुनावी रैलियों में नेता आरोप लगाते हैं, प्रत्यारोप लगाते हैं, तो उन्हें थोड़ा सोच समझ के करना चाहिए। ये चुनाव तो एक दो महीने का, एक महीने का खेल है, दो महीने का खेल है, और उसके बाद तो फिर नई सरकार आती है, किसकी भी सरकार आती है, आप भी भूल जाते हैं। मणिपुर में जब आप लगातार चुनाव के पहले बहुत दौरे करते थे और मणिपुर अब पांच, छह, सात महीने से आग में जल रहा है, आप मणिपुर नहीं जा रहे हैं क्योंकि अगले चुनाव पांच साल बाद। तो ये जितने आपको नेता कोई भी पार्टी के हो, चाहे कांग्रेस के हो या BJP के हो या किसी भी दूसरे दल के हो, ये जब आके आपको सुरक्षा, लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं, तो समझ जाइए ये सिर्फ आपको लुभाने के लिए कर रहे हैं। चाहे इनको जिता दो या किसी और को जिता दो, फिर ये आपके आपके हाल पे छोड़ के चले जाते हैं दूसरे राज्य में जहां चुनाव है। अब gujarat में चुनाव हो गया, अब मोदी जी को gujarat से कोई लेना देना। मधुबेन जोशी की मृत्यु ये इंटॉलरेंस की मृत्यु है। समाज में इतनी दुर्भावनाएं फैली हुई है कि छोटी-छोटी बातों पे रिवॉल्वर निकल लेता है, छोटी-छोटी बातों पे फायरिंग होती है, छोटी-छोटी बातों पे तलवारें चल जाती है। ये कहीं ना कहीं समाज का दोष है और नेता इसको तड़का लगाते हैं। नेता जब भाषण देते हैं तो कई ऐसे अंधभक्त की फौज तैयार कर देते हैं जो आत्मघाती दस्त, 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 दस्ता बनते बनके कहीं भी टूट पड़ते हैं। इसलिए मैं ये सोच रहा हूं कि आज मधुबेन जोशी की कहानी कहीं ना कहीं आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को भी हिट करते हुए नजर आती है, क्योंकि आप राजस्थान में क्या गारंटी देंगे सुरक्षा की, जब आप आपके राज्य में खुद जहां से आप आते हैं, जहां डबल इंजन की सरकार है, पैंतीस साल से BJP की सरकार है, राम राज्य स्थापित हुआ है, वहां आप गारंटी नहीं दे पा रहे। आप राजस्थान मध्य प्रदेश की गारंटी कब देंगे? पहले आप अपने राज्य में दीजिए। ये उस उत्तर, उस सवाल का जवाब है जब वो दूसरे विपक्ष के राज्यों पे हमले बोल देते हैं। वैसे ही कांग्रेस का है, जब कांग्रेस तेलंगाना में हमला बोल देती है तो कांग्रेस ये भूल जाती है कि राजस्थान में क्या हुआ जहां उनकी सरकार है। लेकिन कांग्रेस क्या बोलती है कहीं छपता भी नहीं है, दिखता भी नहीं है। इसलिए जो सबसे ज्यादा दिखता और बिकता है, कम से कम उसको तो हम ये कह सकते हैं कि भाई साहब जरा संभल के, आप भी कई राज्यों में सरकार में हैं जहां ये सब हो रहा है, जो आप इस राज्य की तरफ कुकर्म बोलते हैं वो कुकर्म सब दूर हो रहे हैं। इसके लिए सामाजिक परिवर्तन जरूरी है, लेकिन चुनाव जीतने के लिए तो हम हमेशा समाज को तोड़ने की बात करते हैं। आज इतना ही, कल फिर आऊंगा किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा न्यूज लॉन्चर।